हलो एवरिवन, आज हम अल्फाबेट टेस्ट का छोटा सा टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है अल्फाबेट क्यूबल, छोटा है लेकिन इंपोर्टेंट है alphabet cubel में क्या होता है alphabet cubel में हमें questions मिलेंगे हमारी alphabet series में जो हमारी English alphabet series है वो आपको पता है 26 letter की होती है उस 26 letter के उपर हमें कुछ questions मिलेंगे उनकी position के उपर तो यह ही है हमारी alphabet cubel देखिए आपके सामने मैंने alphabet series लिखी है इस English alphabet में हमें कैसे question मिलेंगे वो हम समझते हैं इसमें basically बहुत सारे type की question आते हैं लेकिन आज हम basic type करेंगे और वो होता है based on the position देखो position क्या है इसमें question कैसे मिलेगा question इसमें यह मिलेगा उससे पहले हमें 2-3 चीज़े basic सीखनी है कि A से M तक यह चीज हमारी कहलाती है English alphabet की first half और N से Z तक हमारा कहलाता है English alphabet का second half A हमारा left side से है Z हमारा right side पे इसमें हमारे position के questions आएंगे थोड़ ऐसे puzzle form में ठीक है तो एक basic सा question मैं आपके सामने करता हूँ तक हमारा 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 तक हम the left end in the English alphabetical series, देखिए, इस तरह के question हमें मिलेंगे, एक puzzle के form में position का, कि कौन सा letter हमारे English alphabet के left end से 15th letter के left में 5th हो, देखिए, फिर से समझाता हूँ, left end से 15th letter, देखिए, left end से हमारा, sorry, left end से हमारा 15th letter है हमारा O, ठेखिए, के left में 5th, तो O से left चलिए 5th की दरफ, तो 1, 2, 3, 4, 5, answer आ जाएगा हमारा J, ये तो होगा basic method, ये तो होगा basic method, लेकिन अगर हम इतनी time cushion को solve करने में लगाएंगे, और competition के अंदर, तो ये worth नहीं है, तो इसको करने का एक और shortcut तरीका जो आप without pen को solve कर सकते हैं, उसके लिए concept समझ लीजे, देखिए, सबसे पहली चीज़ आपको हमेशा ये लिखनी है, सबसे पहली चीज़ आपको हमेशा ये लिखनी है, from, तो यहाँ पे from left से बोला है 15th, उसके बाद आप आपको लिखना है कि दूसरी position क्या है, वो है left से 5th, बस आपको ये check करना है, अब आप देखिए, जब दोनों same position मिले ना, यानि दोनों ही आपको left से मिले तो ये minus होंगी, तो 15 में से 5 गया, तो left से क्या answer आजाएगा आपके पास 10th, यानि हमारा answer आजाएगा left से 10th, और left स 10th letter होता है हमारा J, ऐसे question को आप orally solve कर सकते हैं, जैसे for example, इसी को मैं और deep बताऊँगा, सबसे उपर आप ये हमेशा from वाला लिखना, अभी मैं आपको left बता रहा हूँ, from left वाला, फिर मैं आपको from right वाला बताऊँगा, तो आप left से 20 letter, के left में 5th letter क्या होगा, तो आप दे ठीक है, देखते हैं, left से 17th letter, के left में 5th letter कौन सा होगा, तो 17-5, तो left से हमारे पास कितना आ जाएगा 12, और left से 12th हमारा letter होता है L, ठीक है, अभी मैं आपको same वाला बता रहा हूँ, ठीक है, एक last है, फिर मैं आपको from right वाला बताता हूँ, के left से 20 letter, के left में 9th कौन सा होगा, तो देखिए, दोनों same है, minus होगा, तो answer आजाएगा, left से 11th, और left से 11th letter होता है K, तो हमारा answer आजाएगा K, ठीक है, ये बहुत basic है, अब एकर हम from right वाला सीखते है, same cushion है, ठीक है, same cushion मैं लिख देता हूँ, right वाला concept आपको बड़े ध्यान से समझना है, right वाला concept बड़े ध्यान से समझना है, कि right से 15th letter, के right में 5th letter कौन सा होगा, तो आप देखिए, दोनों right आचुक है, आपने minus करा, answer कितना है, right से 10th, अब एक चीज़ बड़े ध्यान से समझना है, right से 10th, यहाँ से solve करने के उसको तीन तरीके है, तरीका number first, कि आप उसे count करें, right से 10th का मतलब यह है, कि आप Z से 10th count करें, यानि एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, answer क्या आ जाएगा, Q, ठीक है, तो एक तरीका यह था, count करने पर हमारा answer आया है, ठीक है, Q, Q, दूसरा तरीका यह है, कि आप यह देखिए, आप इसी को ही assume करिए, कि यह left से 10th है, और left से 10th letter क्या होता है, जे, तो जे का opposite लिखे और जे का opposite होता है, क्यों, तो क्यों हमारा answer आ जाएगा, फिर से repeat करता हूँ, देखें, जब भी आपको from right मिलना है, हमेशा from right, तो वहाँ पर आपको solve करने के 3 तरीक है, from right का मदलब आपको z से count करना है, तो यह तो आप z से count करें, ठीक है, या फिर आप क्या करें, कि आप इसको left से 10th माने, left से 10th हमारा j होता है, और उसका opposite letter जो है, वो आपका answer होगा, या फिर आप जो right की position है, उसे 27 में से minus करें, तो 27 minus 10, तो हमारे पास कितना आजाएगा, 17, ठीक है, और 17 भी किसकी position होती है, क्यूंकि, तो हमारा answer क्या आजाएगा, क्यूंकि opposite का sum 27 होता है, अगर 27 में से इसे minus करूँगा मैं, तो यह हमारी left से position आजाएगी, देखो ranking वाला concept था, यहा और कुछ नहीं था, ranking वाल यह तो उसमें होता है, left plus right, minus one equals to total होता है, यहाँ पर total 26 letter थे, right से उसकी position थी, हम left से उसकी position निकाल सकते थे, तो ऐसे ही, मैंने 27 मान लिया, यह इसको याद करने के एक और तरीका है, कि opposite pair कसम 27 होता है, तो 27 में से 10 minus करा, उसके left से position आगे, left से क्या हो, वो क्यूं, तो जब यह आपको from क्यों आता है, उसको solve करने के 3 तरीके हैं, जो आपको easy लगे, आप उससे solve करें, ठीक है, अब इसमें थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, अब देखो मैं from हमेशा उपर रखता हूँ, तो आप देखा, आप भी from को उपर रखना, अब जब दोनों position अलग अलग तो देखें, from उपर रहेगा, from left से 5th, and right से 10th, तो देखें, जब यह दोनों opposite होने, यानि एक right और एक left हो, तो यह दोनों आपस में add होंगे, और इसका answer हैगा, क्योंकि from बोला है न, from, तो यह आजागा, left से 15th, और left से 15th हमारा letter होता है, O, तो O will be the answer, फिर से देखते हैं, एक और question, मैंने आपको बोला है, कि left से, ठीक है, left से, 6, k right में, 5th letter, तो यह दोनों add होंगे, और क्योंकि from, left से बोला है, तो यह हो जाए कि left से 11th, और left से 11th letter कौन सा होता है, हमारा, k, k, ठीक है, तो इसका अंसर आजाएगा, हमारा k, अब सेम चीज़ मैं from right लेता हूँ, ठीक है, ठीक है, तो right से, ठीक है, थोड़ा से एक level अप लेके चलता हूँ, मैं आपको, right से 15th letter, के left में third letter कौन सा होगा, तो आप देखें, दोनों को add करेंगे, क्योंकि आप from था, तो हमारा answer आएगा right साइट से 18th, ठीक है, अब right साइट से 18th है, आप इसे solve कर लेना, और इस question का answer मुझे comment में बताना, तो यहाँ पे आपका alphabet क्यूबल का basic, basic, जो है, वो complete होता है, ठीक है, अब इसका एक advance question है, वो मैं आपको solve करवाता हूँ, advance question में कुछ नहीं है, बस आपकी 2-3 चीज़ें हैं, जैसे for example, मैं आपको यह कह दूँ, ठीक है, मैं आपको यह कह देता हूँ, एक question देता हूँ मैं आपको,